यहाँ पर आप सीख रहे हैं इंग्लिश पढ़ने के नियम, यानी कि इंग्लिश की किताब किस तरह से पढ़ी जाए, उन स्पेलिंग्स को हम प्रोनाउंस कैसे करें जो हमको नहीं पढ़नी आती, उनके सारे रूल्स यहाँ पर आप सीख रहे हैं। काफ़ी सारे जो रूल्स है, प्रोनाउंसिएशन के जो रूल्स हैं, यानी उच्चारण के जो नियम हैं, वो हमने प्रीवियस वीडियोस में देख लिए हैं। तो पिछले वीडियो में हमने ई यू के उच्चारण के नियम, ई डब्ल्यू को किस प्रकार से पढ़ा जाए, ई वाई को, ये सारे हमने लास्ट जो वीडियो था उसमें हमने देख लिए थे। तो आज हम जानने वाले हैं डबल ओ के उच्चारण के नियम, यानी कि डबल ओ इंग्लिश की किसी भी स्पेलिंग में आ जाए तो हम इसका प्रोनाउंसिएशन उच्चारण किस तरह से करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो डबल ओ को हम बड़े ओ के रूप में प्रोनाउंस करते हैं, यानी कि पढ़ते हैं बड़े ऊ के रूप में। जैसे कि हमेशा की तरह मैं स्पेलिंग्स का यहाँ पर एग्जाम्पल देती हूँ। काफ़ी सारे स्पेलिंग्स दी गई होती है और उनको हम प्रोनाउंस करके उनको पढ़ने की प्रैक्टिस करते हैं, जिससे कि आपको डबल ओ का जो ये नियम है, यानी कि बड़े ओ के रूप में जब पढ़ा जाए तो वो आपको क्लियर हो जाए, समझ में आ जाए। जैसे कि इन सारी स्पेलिंग्स में डबल ओ है, क्या है? डबल ओ। अब इस डबल ओ को हम बड़े ऊ के रूप में पढ़ेंगे। जैसे कि बी डबल ओ टी है तो इसको हम पढ़ेंगे बुट नहीं पढ़ेंगे, बूट, यानी ऊ का जो है लंबा उच्चारण होगा, बड़े ऊ की मात्रा लगी हुई होती है, इसका मतलब बड़ा उच्चारण। और यहाँ पे है बूस्ट, फिर ये है लूम। तो एक बार इन सारे स्पेलिंग्स को मैं पढ़ दूंगी और उसके बाद आप भी इन स्पेलिंग्स को पढ़ने की प्रैक्टिस ज़रूर करें यदि आपको इंग्लिश की बुक पढ़ना सीखना है तो। फिर है loom, room, zoom, bloom, boon, moon, spoon, soon, food, mood, to. अब ये जैसे टी के बाद डबल ओ है, इसको टू नहीं टू, क्या पढ़ेंगे? टू। कूल, यानी डबल ओ का जो है हम लंबा उच्चारण, यानी बड़े ओ के रूप में इसका लंबा उच्चारण करेंगे, टू नहीं टू, इस तरीके से। फिर है cool, fool, roof, broom, groom. तो यहाँ पर काफ़ी सारी स्पेलिंग्स दे रखी है, काफ़ी है आपको ये नियम समझने के लिए और इस नियम को याद करने के लिए। इसके अलावा ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा कि बड़े ऊ के रूप में किस प्रकार से हम डबल ओ को पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है, डबल ओ को हम उ, अ, औ और उ, ये भी इसका उच्चारण होता है। मेन जो होता है वो हम बड़े ऊ के रूप में पढ़ते हैं। मेन प्रोनाउंसिएशन में मेन जो मुख्य उच्चारण है वो यही है, और बाकी हम कहीं पर उ, अ, औ और उ इस रूप में भी पढ़ लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले डबल ओ को ऊ के रूप में, यानी बड़े ऊ के रूप में नहीं है, यहाँ पर है छोटे ऊ के रूप में। जैसे कि ये है, अब बी डबल ओ के है, सेम यहाँ पर भी हमने डबल ओ था, डबल ओ है इन स्पेलिंग्स में और यहाँ पर भी डबल ओ है, लेकिन यहाँ पर तो हम डबल ओ को बड़े ऊ के रूप में पढ़ रहे थे, यानी ऊ का लंबा उच्चारण कर रहे थे। और यहाँ पर हम डबल ओ को छोटा, डबल ओ का मतलब ऊ का जो है छोटा उच्चारण है, यानी छोटे ऊ के रूप में प्रोनाउंस करेंगे, जितनी भी स्पेलिंग होगी छोटे ऊ के रूप में हम बोलेंगे। अब जैसे ये है, अब ऊपर हमने लंबा उच्चारण किया तो बुक इस तरह से नहीं पढ़ेंगे, बुक, कुक, कूक नहीं पढ़ेंगे, कुक, लूक नहीं लुक। तो इस तरह से आप इनको रीड करके एक बार प्रैक्टिस ज़रूर करें इन स्पेलिंग्स की। तो एक बार मैं इनको पढ़ देती हूँ, book, cook, look, hook, brook, good, hood, wood, wool, इस तरीके से। ये सारे स्पेलिंग्स काफ़ी है आपको प्रैक्टिस करने के लिए यहाँ पर भी, यानी छोटे के रूप में किस प्रकार से हम डबल ओ को पढ़ेंगे। अगर नियम नहीं पता होगा, नहीं आपने प्रैक्टिस की होगी, अगर आप शुरुआत कर रहे हैं अंग्रेज़ी पढ़ने की, तो आप बुक को बुक पढ़ दो या कुक पढ़ दो, तो ये अगर नियम नहीं पता होगा तो आप इस तरीके से रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा डबल ओ को किस तरह से पढ़े। नेक्स्ट क्या है कि डबल ओ को हम अ, औ और उ के रूप में भी प्रोनाउंस करते हैं, बोलते हैं, यानी उच्चारण होता है। अब स्पेलिंग्स देख लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, जैसे कि ये है B L double O D है, यहाँ पर भी डबल ओ है, ठीक है। अब ब्लूड या नियम नहीं पता होगा तो ब्लूड या ब्लूड इस तरीके से कैसे भी पढ़ सकते हैं। अगर आप बिगनर हैं तो आप पढ़ सकते हैं, अगर आपको आती है तो बहुत अच्छा है, पढ़ना आता है तो। लेकिन जैसे ये है ब्लड, तो यहाँ पर डबल ओ जो है उसको हम ब्लड अ के रूप में पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं? अ के रूप में। और फिर नेक्स्ट है, जैसे ये है F L double O D, इस स्पेलिंग में भी हम ये डबल ओ है इसको अ के रूप में पढ़ रहे हैं, अ पढ़ रहे हैं, यानी डबल ओ को अ किस तरीके से, फ्लड, फ्ल अ, अ पढ़ रहे हैं, फ्लड। आप प्रोनाउंस करके आप इन स्पेलिंग्स को बोल के देखेंगे तो आपको और अच्छे तरीके से क्लियर होगा। प्रैक्टिस ज़रूर करें तभी आपको समझ में अच्छी तरीके से आएगा, एकदम नहीं आएगा, धीरे धीरे करके सब कुछ आएगा। फिर है यहाँ पर डबल ओ है, लेकिन यहाँ पर हम जो ये डबल ओ है इसको ऊ प्रोनाउंस कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, यहाँ पर मैंने इसका प्रोनाउंसिएशन किस तरह से करेंगे हिंदी में भी लिखा है, और यहाँ पर हम ऊ पढ़ रहे हैं डबल ओ को, जैसे बुअर, बुअर इस तरीके से। फिर ये है पुअर, ठीक है, ये है पुअर। अब यहाँ पर भी हम पौर या इस तरीके से नहीं पढ़ रहे हैं या पूर नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी ये जो डबल ओ है अ के रूप में पढ़ा जा रहा है। अब यहाँ पर ये नेक्स्ट स्पेलिंग क्या है, डोर है, यानी कि डबल ओ को यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं ओ, क्या पढ़ रहे हैं, ओ, ओ का लंबा उच्चारण, डोर, इस तरीके से डोर। अब इसको पोर पढ़ देंगे अगर नियम नहीं पता होगा या फिर आपने प्रैक्टिस नहीं की होगी। तो ये जो स्पेलिंग्स दे रखी है, इन स्पेलिंग्स की आप प्रैक्टिस कर लें तो काफ़ी है आपके लिए नियम समझने के लिए। इतने से एग्जाम्पल इनकी प्रैक्टिस ज़रूर करें तो यहाँ तक आपको समझ में आ जाएगा, प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है।
प्रैक्टिस की बहुत ज़रूरत है अगर आप सीखना चाहते हैं तो। नेक्स्ट है, अब ओ यू के उच्चारण के नियम आगे हम जान लेते हैं, यानी कि ओ यू को हम किस प्रकार से पढ़ेंगे। तो यहाँ पर ओ यू है, ओ यू को हम पढ़ेंगे आओ। क्या पढ़ेंगे? आओ। अब इनके एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर सारी ये जो स्पेलिंग्स दे रखी है, यहाँ पर ओ यू है सारी स्पेलिंग्स में, और यहाँ पर हम ओ यू को आओ पढ़ रहे हैं, ठीक है। अगर आपने इन स्पेलिंग्स की प्रैक्टिस कर ली तो बहुत है, अगर नहीं की होगी तो आप S H O U T है, इसको शॉर्ट पढ़ देंगे, बॉन्स पढ़ देंगे इस तरीके से। तो ये शॉर्ट बॉन्स नहीं है, शाउट आओ की इसमें प्रोनाउंसिएशन हो रहा है आऊ का, आऊ बोला जा रहा है इसमें। आप प्रोनाउंस करेंगे, बोलेंगे तो आपको अच्छी तरीके से क्लियर तभी होगा। शाउट, बाउंस इस तरीके से, लॉर्ड नहीं, क्लॉड नहीं, प्रॉड नहीं, आप इस तरीके से गलत पढ़ देंगे अगर आपको रूल्स नहीं पता होंगे। अगर आप बिगनर्स हैं तो ये रूल्स जानने आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो एक बार मैं इन स्पेलिंग्स को रीड करूँगी और उसके बाद आप भी प्रैक्टिस ज़रूर करें। जैसे कि shout, bounce, loud, cloud, proud, ground, found, house, shout, फिर से रिपीट हो गया है। फिर नेक्स्ट है count, mount, discount, pouch, mouth, south. तो सब में ये सारे स्पेलिंग्स हैं। यहाँ पर आऊ का उच्चारण हो रहा है ओ यू की जगह, आऊ आऊ बोला जा रहा है ओ यू को यहाँ पर। तो इन स्पेलिंग्स को आप पढ़ लेंगे तो काफ़ी है ये नियम सीखने के लिए, यानी ओ यू को हम कब आऊ पढ़ रहे हैं तो ये स्पेलिंग्स आप पढ़ लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। स्पेलिंग्स को ज़रूर एक बार रीड कर ले, एक बार ज़रूर पढ़ लें। नेक्स्ट नियम क्या है कि बड़ी स्पेलिंग आएगी कोई, वहाँ पर O U S O U R आएगा स्पेलिंग के लास्ट में, बीच में, जहाँ पर भी, ठीक है। तो यहाँ पर ओ यू को हम अ पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? अ पढ़ेंगे। ओ यू तो हम अ पढ़ रहे हैं, लेकिन ओ यू एस आएगा या ओ यू आर आएगा ना, वहाँ पर भी हम अ पढ़ेंगे इसको, ओ यू को। जैसे ये तो ओ यू है तो यहाँ पर हम अ पढ़ रहे हैं डबल, ठीक है। फिर ये है बिहेवियर, क्या है? बिहेवियर। ओ यू आर है, अ पढ़ रहे हैं, ओ यू को तो अ पढ़ रहे हैं, र आ गया लास्ट में आर के लिए, बिहेवियर। नेक्स्ट क्या है? कलर। कलर ओ यू, यहाँ पर भी ओ यू को हम अ पढ़ रहे हैं, लास्ट में आर है, कलर। फिर है कंट्री, क्या है? कंट्री। ओ यू को यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं अ। फिर है कपल, क्या है? कपल। डबल, डबल, ये रिपीट हो गया है, डबल दोबारा से। नेक्स्ट है फेमस, फेमस यहाँ पर ओ यू एस है तो अ पढ़ रहे हैं। मार्वलस, क्या है? मार्वलस, ओ यू एस है, ओ यू आर है। जर्नल, क्या पढ़ रहे हैं? जर्नल। जर्नलिस्ट, जर्नलिस्ट। फिर ये है टच, यंग।
हो सकता है कि आपको देखने से, पढ़ने से थोड़ी टफ लग रही है, लेकिन आपको एक दो बार प्रैक्टिस तो करनी ही पड़ेगी। अगर आप एक दो बार प्रैक्टिस कर लेते हैं इन स्पेलिंग्स की तो आपको ये स्पेलिंग समझ में आ जाएगी। बहुत ज़रूरी है कि आप इन स्पेलिंग्स की एक दो बार प्रैक्टिस ज़रूर करें। देखने में आपको टफ या हार्ड लग रही है, लेकिन इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि प्रैक्टिस करें। सिर्फ नियम जान लेने ही काफ़ी नहीं है, प्रैक्टिस करने की ज़रूरत भी है अगर आप बिगनर हैं तो। इसके बाद रीडिंग करने के भी नियम आएंगे कि किस प्रकार से एक साथ ये सारे नियम आ जाएंगे तो कैसे हम प्रोनाउंस करके कैसे बोलेंगे, लेकिन आपको छोटे-छोटे स्टेप से शुरुआत करनी पड़ेगी। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। फिर है ओ यू को हम बड़े ऊ के रूप में पढ़ते हैं, कुछ स्पेलिंग्स दे रखी है। ओ यू को हम बड़े ऊ के रूप में पढ़ेंगे और कुछ स्पेलिंग्स है उनको पढ़ लेते हैं। जैसे कि है यूथ, ऊ पढ़ रहे हैं, ग्रुप, सूप, ठीक है, यूथ, ग्रुप, सूप, सिंपल सी है स्पेलिंग्स, प्रैक्टिस ज़रूर करें इनकी। फिर है ओ यू, ओ यू को यहाँ पर हम ओ पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, ओ। जैसे कि ओ यू है इन सारे स्पेलिंग्स में, shoulder, boulder, soul, mould, moulder. तो यहाँ पर आपके लिए एक प्लस पॉइंट भी है कि जैसे ओ यू के बाद एल आ जाएगा ना, वहाँ पर आप ओ पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, ओ पढ़ेंगे। शोल्डर, बोल्डर, सोल, तो इन सब सारे स्पेलिंग्स में ओ यू के बाद एल है, तो वहाँ पर हम ओ पढ़ रहे हैं ओ यू को, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि ये जो कुरियर है ना, कुरियर की स्पेलिंग ये आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर हम ओ यू को छोटे ऊ के रूप में पढ़ते हैं, जैसे कि क के नीचे ये है ना छोटे ऊ की मात्रा, तो यहाँ पर ओ यू को हम ऊ पढ़ रहे हैं, कुरियर, ठीक है। ये एक स्पेलिंग ऐसी है जहाँ पर हम ओ यू को ऊ पढ़ रहे हैं, ये आपको ध्यान रखनी है। फिर है ओ डब्ल्यू के उच्चारण के नियम, तो यहाँ तक ओ यू के जो नियम है वो आपको क्लियर हो गए होंगे। इसके लिए बहुत ज़रूरी है आप इन स्पेलिंग्स, इन एग्जाम्पल्स को एक दो बार ज़रूर देखें, तभी आपको अच्छी तरीके से तो क्लियर हो जाएंगे, तभी आपको अच्छी तरीके से क्लियर होंगे। अब यहाँ पर है ओ डब्ल्यू के उच्चारण के नियम, ठीक है। अब ओ डब्ल्यू को हम आऊ के रूप में पढ़ते हैं, आऊ, क्या, आऊ, ओ डब्ल्यू को। अब स्पेलिंग्स इनके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। जैसे कि ये सारे स्पेलिंग्स हैं, यहाँ पर ओ डब्ल्यू है सब में, ठीक है, सब में ओ डब्ल्यू है। अब आऊ पढ़ेंगे यहाँ पर ओ डब्ल्यू को हम, ब्राउन, आऊ आ रहा है देखना, browse, crowd, crown, clown, drown, gown, how, now, cow, allow, powder. तो यहाँ पर ओ यू, ओ डब्ल्यू को हम आऊ के रूप में पढ़ रहे हैं, ओ डब्ल्यू को, ठीक है, ओ डब्ल्यू को। तो यहाँ पर आप इनकी एक प्रैक्टिस करना, तो इन स्पेलिंग्स को आप पढ़ के देखिएगा और यहाँ पर ओ, ओ डब्ल्यू में आऊ का प्रोनाउंसिएशन उच्चारण हो रहा है।
ये एग्जाम्पल हो गए। अब आगे है ओ डब्ल्यू को हम ओ के रूप में पढ़ते हैं। किसमें? ओ के रूप में। जैसे कि ये सारे स्पेलिंग्स हैं, यहाँ पर भी ओ डब्ल्यू है, यहाँ पर एरो, एराओ, बाराओ, ऐसा कुछ गलत नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि ये नियम बता रहा है। अब अगला, अब आगे क्या है, ओ डब्ल्यू। ओ डब्ल्यू को हम ओ के रूप में पढ़ रहे हैं यहाँ पर, जैसे कि एरो, यहाँ सारे स्पेलिंग्स में ओ डब्ल्यू है, एक दो बार आप इनकी प्रैक्टिस कीजिएगा तब आपको क्लियर हो जाएगा। Arrow, borrow, below, crow, grow, glow, flow, hollow, follow, shadow, blow, elbow, low, slow, sorrow. एक बार फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ। Arrow, borrow, below, crow, grow, glow, flow, hollow, follow, shadow, blow, elbow, low, slow, sorrow. तो यहाँ पर एक चीज़ है कि ये जितनी भी स्पेलिंग्स हैं इनके लास्ट में ओ डब्ल्यू है। क्या है? लास्ट में ओ डब्ल्यू है और लास्ट में आ रहा है, वहाँ पर हम ओ डब्ल्यू को ओ पढ़ रहे हैं। तो इस ट्रिक से भी आपको याद रह जाएगा और फिर आगे प्रैक्टिस जितनी करेंगे तो ये आपको एकदम क्लियरली याद हो जाएगा। तो यहाँ पर आगे क्या है, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देख लेते हैं। ओ वाई को, ओ वाई को हम कैसे पढ़ेंगे? ऑई। क्या पढ़ेंगे? ऑई। ये तो ओ डब्ल्यू था, ठीक है, और यहाँ पर नीचे है ओ वाई, ओ वाई को पढ़ेंगे ऑई। जैसे कि एलॉय, लास्ट में ओ वाई है इन सारे स्पेलिंग्स के, तो यहाँ पर लास्ट में ओ वाई आएगा तो हम ऑई पढ़ेंगे। Alloy, boy, toy, employ, cloy. एक बार फिर से रीड कर देती हूँ, alloy, boy, toy, employ, cloy. तो यहाँ पर हम ओ वाई को पढ़ रहे हैं ऑय। आगे देखेंगे अब हम यू ई। यू ई को हम बड़े ऊ के रूप में और यू के रूप में पढ़ रहे हैं, ठीक है, बड़े ऊ के रूप में और यू के रूप में। तो सबसे पहले हम बड़े ऊ के रूप में जब पढ़ रहे हैं उनके एग्जाम्पल देख लेते हैं और नीचे हम देखेंगे यू के रूप में। जैसे कि ये है B L U E, C L U E, U E, इन सारे स्पेलिंग्स में यू ई है। ब्लू, क्लू, ग्लू, यहाँ पर हम बड़े ऊ के रूप में पढ़ रहे हैं यू ई को, ब्लू, क्लू, ग्लू, इस तरीके से। और यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं यू ई, यहाँ पर भी यू ई है, यहाँ पर भी। अब यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं यू के रूप में, यानी य के नीचे बड़े ऊ की मात्रा के रूप में। जैसे कि रेवेन्यू, रेवेन्यू है, वेन्यू और ड्यू, रेवेन्यू, वेन्यू और ड्यू। अब डू, विन्यू इस तरीके से नहीं रीड कर रहे हैं। तो रेवेन्यू, वेन्यू और ड्यू। एक बार फिर से मैं इन सारे स्पेलिंग्स को रीड कर देती हूँ। Blue, clue, glue, revenue, venue, due. तो प्रोनाउंसिएशन भी अलग है, उच्चारण भी इन स्पेलिंग्स का अलग है, यहाँ पर बड़े यू के रूप में और यहाँ पर यू के रूप में। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे है यू आई, यू आई के उच्चारण के नियम। अब यू आई को हम पढ़ते हैं बड़े ऊ के रूप में, यू के रूप में, उई और यूई, इस तरीके से हम पढ़ते हैं। बड़े ऊ, यू, उई और यूई, इस तरीके से। एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। बहुत कम ही यू आई आता है और आएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि ये कुछ स्पेलिंग्स दे रखी है, कंबाइंड है, एक साथ मिली जुली है। जैसे यहाँ पर है यू आई है, फ्रूट पढ़ रहे हैं, फ्रूट क्या पढ़ रहे हैं, फ्रूट पढ़ रहे हैं बड़े ऊ के रूप में। अब यहाँ पर है ट्यूशन, क्या है, ट्यू, ट्यूशन, ट्यू, यू, यू का साउंड आ रहा है, ट्यूशन, इस तरीके से। यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं क्रूज, यानी बड़े ऊ के रूप में, इस तरीके से। बहुत कम है यू आई का एग्जाम्पल्स, यानी बहुत ही कम जगह यूज़ होती है और आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा जहाँ पर भी यू आई आएगा। जब आप इसकी लास्ट में जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, नियम जब कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद में। अब नेक्स्ट यहाँ, यहाँ तक हमने जितने भी वॉवल्स साउंड के जो भी नियम थे, उच्चारण के नियम थे, वॉवल्स जो थे ना कंबाइंड यानी एक साथ मिलाकर भी हमने जितने भी नियम बने वो कंप्लीट नियम आपने सीख लिए। अगर नहीं सीखे हो या नहीं देखे हो, समझे हो, तो आप वीडियो के लास्ट में आपको जो है इन वीडियोस का लिंक मिल जाएगा। वॉवल साउंड को किस प्रकार से हम प्रोनाउंस करते हैं, यानी इनके उच्चारण के नियम, स्वरों के उच्चारण के नियम, इंग्लिश में अगर वॉवल्स आते हैं तो उनको कैसे प्रोनाउंस करें। इसके आगे जो नेक्स्ट रूल्स आएंगे वो आएंगे व्यंजनों के उच्चारण के नियम, यानी कि कॉन्सोनेंट्स को हम अगर किसी भी इंग्लिश की अंग्रेजी की स्पेलिंग में कॉन्सोनेंट आ जाए, व्यंजन आ जाए, तो हम किस प्रकार से रीड करेंगे, किस प्रकार से पढ़ेंगे, वो सारे नियम आएंगे। और ये लास्ट नियम होंगे, कॉन्सोनेंट्स के कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद हम रीड करना भी सीखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में हम कॉन्सोनेंट्स के रूल्स जानेंगे।